यह पाकिस्तान ने यह हसिनाओं को कैसे तयार कर रहा है यह पूरा जाल कैसे फैला रहा है इसपर बात करते हैं STF के founder राजिश पांडे जी से और सरा आपका न्यूजेटी पर बहुत बहुत धन्यवाद आपका देखे आपने जो सवाल किया है कि यह जो हनी ट्रैप का मामला है दरसल यह है तो बहुत पराना लेकिन इसका जो नया सुरूप आया है वो तब से आया है जब हमारे हां इंटर देखे सामने वाला ISI के हैंडलर से ISI की लोग उनके पास फुल टाइम यही काम है वो सर्च करते रहते हैं प्रोफाइल देखते रहते हैं जिसमें आर्मी बैग्राउंड का कोई अगर प्रोफाइल पे मिल गया तो फिर वो फ्रेंड रिक्वेस्ट आएगी फिर बातचीत ह होगी सामाने बातचीत होगी इस बीच में वो आपके फेस्बुक आईडी से आपके फैमिली मेंबर्स के बारे में आपके दोस्तों के बारे में आपके प्रोफेशनल दोस्तों के बारे में आपके साथ जो लोग आपके डिबाटमेंट में काम करते हैं उनके बारे में एक अगर भीधर का कोई आदमी उनके इस जाल में हनी टेप में फसा तो भीतर की सूचनाए वो सूचना एकठा करने का काम करते हैं, जो उनके लिए काम्याब होगी, तो ये एक तरह की जासूसी है पुराने जमाने के जासूस थे, वो सब खतम, अब जो ये नए जमाने के जासूस है वो इस तरह से, जैसे सेक्स्टॉर्शन का बहुत बड़ा रेकेट फ्रॉट्स ने जो साइबर क्राइम के लोगों ने किया है, यह कुछ-कुछ उसी से मिलता जुलता है, लेकिन उसमें तो वहाँ प्योर और प्योर वो कहते हैं, इतना पैसा दीजे नहीं, अभी हम यूट्यूब पे अपलोड कर रहे हैं, इतना पैसा दीजे नहीं, तो आपके कॉंटेक्स को जो इस्तेमाल की जाती हैं इसमें, आपको ध्यान भी होगा कि अभी कुछ दिन पहले, कोई दो-तीन साल पहले की बात है, जब एक एडवाजरी जारी की गई थी, जो सेना के लोग हैं, सेना के तीनों विंग के लोग हैं, कि कृपा करके आप लोग अपनी प्रोफाइल, फे प्राइवेट आत्मी को भी इसी तरह टार्गेट करते हैं, कोई कुछ नहीं जैसे जो केंटोनमेंट छेतर के आसपास पता लगा, यह फ़ला जगर रहता है, तो उसको यही काम देएते हैं कि तुम कल देखना कि कितनी ट्रकें वहां से निकली, उनका नंबर क्या था, कितन बड़े पैमाने पर, यह दिन भर इसी लिए जो लोग वर्दिधारी फोर्स में हैं, किसी भी पुलिस में हैं, पेरा मिलिटरी फोर्स में हैं, आर्मी में हैं, नेवी में हैं, और एर फोर्स में हैं, तो अगर वो फेस्बुक चला रहे हैं, तो कम से कम जो फ्रेंड के हैं अगल बगल कि किसी लोकेशन की फोटो मांग लें वीडियो मांग लें तो अपने आप क्लियर हो जाएगा कि यह कौन है और इसका जो इसका परपस है वो क्या हो सकता है तो यह पुरानी जो जासूसी के और इतिहास में भी इस से महिलाओं के तिरु जासूशी की गई है। अब यह बहुत ही फास्ट हो गया है, बहुत तेज हो गया है. सुचना भी तेजी से ले रहे हैं और काम भी बहुत तेजी से चला रहे है है। आपको डराएंगे उनके पास सब रेडिमेड है, आपकी Facebook ID जैसे बाची शुरू हुई तो बताएंगे कि मैं ये वीडियो आपके भाई फला को भेज रही हूँ, ये बहन को भेज रही हूँ, ये आपके चीफ को भेज रही हूँ, क्योंकि आपकी ID में सारे लोगों के नाम नमबर है, तो ये त तरीका है, इसमें सावधानी के आवशकता है, इन लोगों को ट्रेनिंग कैसे दी जाती है, कुछ आइडिया की कैसे तयार होते हैं ये लोग, देखे ऐसा है ना, पाकिस्तान में ऐसे लोगों का मिलना कोई कठिन काम नहीं है, आप जानती हैं कि पाकिस्तान इस समय जिस तर करा मिलिटरी का है, या केंटोनमेंट के पास का रहने वाला कोई प्राइवेट आदमी है, दिन में मालियां उन्होंने 200 फ्रैंड रिक्वेस्ट भेजी, एक दो फंसी जाएगा, फिर उससे आगे की बात पूछेंगे, फिर उनके काम का जो होगा, फिर उससे आगे की बात इसा बहुत ही सामानी सी बात है, आईसाई के हैंडलेर, इसाई के जो हैटकॉर्टर्स है, उनके जो लोग हैं, वो इसी काम में लगे हुए हैं, वो लगे हुए हैं, उनके लिए कोई ऐसा नहीं है, यह बहुत महंगा साओधा है और बड़ी मुश्किल से किसी महिला को या लड़की को मैनेज करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, सर आपने पहचानने के तरीके भी बता दिये कुछ है, उसके कुछ और पॉइंट से बता दिये, जैसे माली जी मेरे पास को रिक्वेस्ट आती है, किसी मेल की आती है, तो हम कैसे पहचाने, देखे, आप उनसे नाम पूछ पता पूछे, उसको ढूड़िये आप, शोशल मेडिया साइट पर, उनकी फोटो मांगिए, फोटो जैसे जो डीपी पे लगी है, उसको फोटो आइंडिफिकेशन का एक आप आता है, उसको आप डालिये तो वो फोटो अगर किसी दूसरे परिपेक्ष में कहीं और पड़ कि आप वहां के रहने वाले हैं, लाहूर के, आईए, लाहूर, करांची, गावल पिंडी यही बताते हैं, इससे दिखने ही बताते हो, तो वहां की आप नेट पर ढूंड लीजिए, आज पास के कौन से ऐसे फिमर्स जगह है, वो उनसे कहिए कि जरा उसकी फोटो ग्राफ में डाली है उसे, तो पता लग जाएगा कि नेट में कहां से निकाल के उसने दिया है, बाब और धनिवासरम से बात करने के लिए, तो आपने सुना, राजश पांडी जी ने कितने अच्छे समय जानकारी दियो, साथ में उन्होंने अलर्ट भी किया है, कि अगर इस तरह की पुरा पाकिस्तान जाल फैलार आए, जिस तरह के वहां हालात है, कोई पांच हजार और दस हजार उपए में भी दिन भर बैठने के लिए तयार है, और लोगों के फसाने के लिए वो लोग यही काम कर रहे हैं, तो ऐसी और दिल्चस्प जानकारी जुड़ी मेरे साथ, मैं अजिली सिंग राजपूत, न्यूस 18